जनपत फिरोजबाद के सिर्सागंचेतर के ग्राम सिर्साखास निवासी अनिकेद पुत्र गेंदालान ने बताया कि सड़क पर जूलते बिजली के खुले तार नीचे लटक रहे हैं जिसकी चपेट में आने से मक्का की करब ट्रेक्टर ट्रॉली में आग लग गई किसान निकेद मक्का की करब को ट्रेक्टर ट्रॉली पर लाद कर घर की ओर जा रहा था उसी समय सड़क पर नीचे जूलते हुए बिजली के तार की चपेट में आने से ट्रेक्टर के पिछले हिस्से में आग लग गई उसके बाद देखते ही देखते चंद मिन्टों में आग पूरी ट्रॉली पर लदे मक्का की करब में फैलने लगी। ड्राइवर ने सूज बूज का पर्चे देते हुए ट्रॉली पर आग में तब्दिल हो चुके मक्का की करब को खाली मिदान में उतार दिया। और आग बुजाने के लिए घरेलू समर का इस्तेमाल किया। तता ड्राइवर ने चाला की नहीं दिखाई होती तो कोई बड़ा हथसा हो सकता था। इस कारण किसी के भी हताहत होनी की सूचना नहीं मिली। विरो रिपोर्ट साक्ष निउस फिरोजाबाद। करीद के लिए कि दरी पूरी थी डेढ़ सो पूरी देढ़ सो मगडे रहती है।